कल यानि 11 अप्रेल को उत्राखंड में चुनाव होने हैं ऐसे में नेताओं में जुबानी जम भी शुरू हो गई है नैनिताल लोकसभा सीट पर कॉंग्रेस और भाशपा के बीच जगड़ी टककर है हाला कि कॉंग्रेस सी अपनी जीत का दम भर रहे हैं तो वहीं उत्राखंड के पूर मुखे मंत्री और कॉंग्रेस प्रतियाशी हरीश रावत के बड़े बेटे विरेंदर रावत का कहना है कि उत्राखंड की पांचों सीटों पर कॉंग्रेस प्रतियाशी जीत कराएंगी इस दुनान पूर्व राजय मंत्री राहुल यादव भी केंज सरकार पर जम कर बरसे उन्हें ने कहा कि डबल इंजन के सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है उत्राखंट की नैनिताल लोकसबा सीट को काफी होट सीट माना जा रहा है कारण है खुद उत्राखंट के पूर्व मुख्य मंत्री इस सीट से कॉंग्रेस के परतियाशी है तो अभी हमार साथ मोजुदन के बड़े बेटे विरंदर रावज जी विरंदर जी क्या कुछ देख रहा है इस बार क्या कुछ होने जा रहा है गैरा अप्रेल को परत्थम सरण का चुराओ होने जा रहा है जिसमें हमारे नैनी ताल उदम सिंग नगर जिस पर हरीश रावज जैसे कदावर निता खुदी मैदान में हैं कॉंग्रेस के टिकेट पर और मैं कटीमा से लेके जस्पुर्तक और नैनी ताल से लेके बीम ताल और हल्दवानी सभी जगह मैं पूरे छेत्र मगूं चकाओं अब तक 14 विदान सभाओं में तो मेरे देखने में जो आया है कि वो हरीश रावज जी के प्रती लोगों की एक दिवानगी है और उन्होंने जो कारी किये थे जे मुख्य मंत्री लोग चाहते हैं कि दुबारा हरीश रावज जी इस परदेश के मुख्या बने परदेश के मुख्य मंत्री बने और आज चुनाव लोकसभा का है और वो एक मिदवार के रूप में हैं तो निश्चे तोर पर यहां से जेदा मत्नी जी की तो अपने नाम से बोट भी नी मांग रहे हैं तो इसका सीधा सीधार्वाज चीदा आर्थ है कि वह रही शरावज जी के सामने बहुत बौने साबित हो रहे हैं तूसरी तरह आपार राहुल गांदी जी हैं जिन्हों ने तीन राजिए में आपने देेखा हुआ कि राहिस्तान म dość Sign कि राखदिश यहाँ कि अगर हमारी सरकार बनाने माफ सयुक्र स्यूकरत करेंगे ने घैसा हुए किमनला जी कंडू केES कर्ज करदो Conf Tech कर 가지고 करें जी ऐसा है देखिए जो हमारे इसके प्रधान मंत्री हैं जो चोड़ चौकिदार के रूप में बसूर हैं और अभी बड़े भाई प्रेंद राबजी ने भी बताया जो हमारे पी सीजी के मेंबर भी हैं उत्राकंड से कि इस समय इनोंने किसान को दोका दिया बेरोजगा है हुआ कर दिए युवाओं को दोका दिया दो करोड युवाओं को नौ करी देने का वादा किया था जो लकुर ने i अंदर भीया ने बताया भी कि 72,000 उपे साल आना जो नियाय योजना अपनी भूतना पत्र में हमने एलान किया है उसको हम सरकार बनने पे तुरंट वह हमारी लागू हो जाएगी और हम टोटल भारत में सभी भारतवर से हो किसानों का करदयामाप करने का काम करेंगे क्योंकि अब किसान आतमात्या कर रहा है किसान तराही तराही कर रहा है और मोदी जी बिरियानी खाने जाते हैं पाकिस्तान में धोलब जाते हैं जापान में तो ऐसे चोर चोकीदार को हमें जो राफेल में हमारे साथ में दगावाजी की हमारे देश को हिंदुस्तान पाकिस्तान के उपर वो चनाव लड़ रहे हैं जो कि उन्होंने पहले हिंदु मुसलिम के उपर लड़ा था वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के उसका मुद्दा ब ख्यमंत्री उत्राखंड में ऐसा हुआ है जिसने उत्राखंड में विकास की नदियाभादी जो आज बिल्कुल डवल इंजन सरकार विफलो चुकी है जो भूस सारे वादे करकर स्टेट में आये थे जो डवल इंजन का नारा देकर मोदी जी ने इनको यहां पे लाने का काम क यहां कि एक सरकार एक कैंदर से इंजन होगा और एक परदेश से इंजन होगा जो दोनों ही फेलू चुके हैं इसकी पुष्टी वुरेंदर भहिया ने सारी कर दिया है और हम पूरे दमदार तरीके से उत्राखंड में नयनिताल में लगे हुए हैं और मैं एक बात और कहना देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि बरबाद गुलिष्टा करने को एक डाल पे उल्लू काफी है इन्जाम गुलिष्टा क्या होगा जहां हर डाल पे उल्लू बैठा हो अरे बरबाद करने के लिए तो एक पिरधान मंत्री ही बहुत थे मोधी जी लेकिन उन्ह कास की कोई सारी विकासो पे पिनों ने रोख लगा दिन्हों उत्राखंट को पीछे करने का काम क्या हो यह हूने नहीं देंगे और मैं अफील करता हूँ उत्राखंट की जनता से कि ज्यादा से ज्यादा कॉंग्रेश पालिटी को बोट देकर हमें विज़े बनाए जहिन ज झाल